भारतिय बांगमे में सबसे प्राचीन विमान के रूप में पुश्पक विमान की चर्चा सबसे पहले वालमी की रामायन में मिलती है वैदिक साहिते में देवताओं के विमानों की चर्चा है लेकिन दैतियों और मनोश्यों द्वारा उप्यों किया गया पहला विमान पुषपक ही माना जाता है वालमी की रामायन के विभिन संदर्वों का सार ये है कि विश्व कर्मा ने पुश्पक विमान का निर्मान कर ब्रह्मा को भिंट किया था ब्रह्मा ने ये विमान लोग पाल कुबेर को दे दिया कुबेर से ही इस विमान को रावन ने छीना था रामायन के अनुसार इस विमान के विशेष्टा ये थी कि इसका स्वामी जो मन में विचार करता था उसे का यहनुसरन करता था ये एक शीग्रकामी दूसरों के लिए दुरलब वायू के समान वेक्षाली और विचित्र वस्तूओं का संग्रत था परणिक संदर्वों में विज्ञान की खोच करने वालों की माननेता है कि प्राचीन भारतिय विज्ञान आदमिक विज्ञान की तुल्ला में अधिक संपन था इस लिहाज से इस विमान का अस्तित्व और उसकी प्रमानिक्ता स्विकारी जाती है इसके पीछे तरक्या प्रमान उपलब नहीं है लेकिन प्राचीन भारतियों की विज्ञानिक शमता में विश्वास करने वाले जानते हैं कि ये विमान था और ततकालीन विज्ञान का सबसे अच्छा नमूना था भगवान राम रावन पर विजय के बाद इसी विमान से अयोध्या लोटे थे भगवान ने उप्योग के बाद पूजन कर ये दिव्धे विमान वापस को बेर को लोटा दिया था अगर आपको ये विडियो पसंद आये तो लाइक एवं शेर जरूर करें आपको हमारा ये विडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके जरूर बताए यदि आपने अब तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और भी नए और दिल्चस वीडियो देखने के लिए जल्द ही सब्सक्राइब करें